ओम जय modi देवा, स्वामी जय modi देवा। अंध भक्तों की टोली, modi जी अंध भक्तों की टोली, हमने खाई बहुत गोली, नहीं नहीं बोली। ओम जय जय modi देवा, modi जी के दर्शन पाकर हो जाएगा मेरा पार बेड़ा, स्वामी जय modi देवा। अरे अरे modi आरती के टाइम फोन किसका आ गया? हेलो हेलो कौन?
अंधभक्तों से उलझना मत।
अरे kejriwal, अरे तेरे को जेल में चैन नहीं है क्या? तेरे को मोबाइल किसने दे दिया जेल में? लगता है modi जी से छुपकर तू मोबाइल उठा लिया। बाप रे बाप। अरे kejriwal, मैं अंधभगत हूँ, अंधभगत। तेरा गलती से अंधभगत के पास फोन मिल गया। अब मैं modi को बताऊंगा कि modi जी ये kejriwal jail में भी नहीं बैठ रहा शांति से, वहां पर भी मोबाइल उठा उठा कर भड़का भड़का कर लोगों को बोल रहा है अंधभक्तों से उलझना मत। अगर अंधभक्तों से उलझेंगे तो क्या होगा kejriwal, बताओ मुझे।
वो टाइम खराब करते हैं।
अरे अंधभगत टाइम खराब नहीं करते हैं, वो अपना अपना रोजगार सेट करते हैं। modi जी ने बोला है ना पकोड़ा रोजगार। <laughs> मैं तो पकोड़ा रोजगार कर रहा हूँ और मेरी लुगाई भी साथ में पकौड़ी रोजगार कर रही है। मैं पकोड़ा, मेरी लुगाई पकौड़ी। <laughs> देखा देखा कितना अच्छा रोजगार है, और तुम बोल रहे हो टाइम खराब करते हो। लगता है जेल में जाने के बाद तुम्हारा दिमाग कुछ ज्यादा ही चलने लग गया, वहां भी नहीं टिक रहा है। बाहर तो बहुत चिल्ला चिल्ला कर बोलता था modi हमको काम नहीं करने दे रहा है, अब तू जेल में जाकर के फिर भाषण दे रहा है। लगता है modi जी ने तेरे को वीआईपी जेल में भेजा है, वीआईपी जिसमें TV, cooler, fridge, AC, washing machine सब मिल रहा है तेरे को। <laughs> रुक जा, मैं तेरी modi को फोन करके अभी बताता हूँ। अरे मेरे पति परमेश्वर, तेरे को तेरे बाप ने B A M A C A M A करवाया है और मेरे बाप ने भी डबल डबल B A M A कराई है, और तू अंधभक्ति में इतना चूर हो रहा है, पकोड़ा रोजगार करके खुश हो रहा है। कितना कमाता है? आठ हजार, चार हजार, पाँच हजार रुपया कमाता है पूरा महीना पकोड़ा रोजगार। ऊपर से पकोड़ा, नीचे से भगोड़ा, नीचे से पाकता है पतर पतर, ऊपर पकोड़ा तलता है पटर पटर।
<laughs> अभी रुक जा, तेरे को पता है अगर 24 में राहुल गांधी की सरकार आ गई तो हर एक लुगाई को साढ़े आठ हजार रुपया, आठ हजार पाँच सौ रुपया खाते में खटाखट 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 आएगा। छोड़ दे अंधभक्ति का चक्कर, नहीं तो बर्बाद हो जाएगा। अरे तेरे बाप ने पकोड़ा रोजगार करने के लिए पढ़ाया था तेरे को, साथ में मैं भी फंस गई। अरे बाप रे बाप, जाऊं तो जाऊं कहाँ? अरे मान जा मेरे खसम, मेरे लोग, मेरे पति देव, मान जा, अंधभक्ति में कुछ नहीं रखा है। जरा राहुल गांधी का भाषण सुन, क्या उसका भाषण है, बाप रे बाप, मैं तो खुश हो गई हूँ। साढ़े आठ हजार रुपया महीना, साल का एक लाख रुपया घर बैठे मिलेगा, अगर पकोड़ा नहीं भी बेचेंगे तब भी। समझ कुछ। अरे कलमुही, लगता है तू राहुल गांधी के भाषण देखने लग गई है। modi जी ने क्या बोला है, किसी के भी भाषण तुमको नहीं सुनना है। अगर मोबाइल में उसका भाषण आए तो तुरंत मोबाइल को बंद कर दो, नहीं तो आपके दिमाग में राहुल गांधी भभूति मारेगा, मंत्र तंत्र फूकेगा और तुमको झांसा देगा। अब तुमको भी लगता है झांसा दे दिया है साढ़े आठ हजार रुपया महीना का। <laughs> अरे अंधभक्तनी, तेरे को कुछ नहीं मिलने वाला है। एक लाख रुपया देगा वो, कहाँ से देगा? अपने घर से देगा? उसका खाता सीज कर दिया modi जी ने, अब कभी खुलने वाला नहीं है। <laughs> modi जी के गुणगान कर, चल भजन कर modi का, चल भजन कर। ओम जय modi देवा, स्वामी जय modi देवा, modi जी के कर्म कृपा से, modi जी के दान दया से हमारा रोजगार चले। बोलो पकोड़ा रोजगार बढ़े। आज पकोड़ा है कल मछली का करेंगे, उसके बाद उसके बाद चाय का करेंगे, ऐसे ही हमारा रोजगार बढ़े। बोलो modi जी कृपा करे। समझी समझी, ऐसे भजन करेगी तो तेरी नैया पार हो जाएगी, समझी? <laughs> समझ गई समझ गई। modi जी की अंधभक्ति में इतना चूर हो गया है, तेरे को अपनी बीवी बच्चे नहीं दिख रहे हैं, अपना घर परिवार नहीं दिख रहा है। अबे तेरा घर कहाँ से चलेगा? बच्चे पैदा होंगे तो बच्चे कैसे पढ़ेंगे? पकोड़ा रोजगार से बच्चा पढ़ेगा तेरा? अरे राहुल गांधी के साढ़े आठ हजार रुपया महीना आएगा तो घर का खर्चा चलेगा, बच्चों की स्कूल की फीस जाएगी। अरे मैं तेरे से तलाक लूंगी, मेरे को तेरे पास नहीं रहना, मुझे तलाक चाहिए। ए माँ दुर्गे, इसको भस्म कर दे, मेरे को इसके पास नहीं रहना है। अरे बाप रे, ये तो माँ दुर्गा से मेरे को भस्म करने की बात कर रही है। modi जी बचाओ मुझे, ये लुगाई मेरे को भस्म कर देगी। अरे साढ़े आठ हजार, साढ़े आठ हजार, खटाखट खटाखट, साला सुन सुनकर मेरा दिमाग की नस फट जाएगी। अरे लगता है सच्चाई का पता लगाना ही पड़ेगा। मेरे जबाज कौवे, ओए मेरे जबाज कौवे, कहाँ छुपा है तू? अरे जल्दी से आजा। ये राहुल गांधी का भाषण क्या पेल पेल कर मेरी लुगाई को पागल कर दिया है, जरा इसकी सच्चाई बता। कौवे मेरे कौवे, मेरे कौवे भूल न जाना, तू अपनी भाभी नहीं, हाँ तेरी भाभी है ये, तेरी भाभी के दूध का कर्ज चुकाना। आजा आजा जल्दी आजा मेरे कौवे। <laughs> अब मेरा कौवा आएगा, सुन रही है, तेरा देवर आएगा। <laughs> जल्दी आजा, कहाँ छुपा है तू?
का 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 भैया जी, ओ भैया, काहे बुलाया है मेरे को? अरे भाभी, अरे भाभी जी भी यहीं बैठी है। भैया जी भाभी तो सूख गई है, जब शादी होके आई थी ना तो ऐसी थी मोटी टुन टुन, अब देखो इसकी कांच निकल गई है। कुछ खिलाते पिलाते नहीं हो क्या भाभी को? बिल्कुल सुखा दी तुमने। अरे बाप रे बाप, देखो क्या हाल हो गया है भाभी का।
अबे साले, तेरी भाभी पर नजर डाल रहा है कि पहले मोटी टुनटुन थी, अब सूख गई है। अरे जिस काम के लिए तेरे को बुलाया वो काम कर ले, ज्यादा इधर उधर नजर मत मार तू, समझ गया? झूठ बोले कौवे काटे, काले कौवे से डरियो। ससुरा यहाँ कौवा कोई नहीं काटता, सब झूठ बोल रहे हैं। अभी वो kejriwal जेल में जाने के बाद भी फोन मिला रहा है, बोल रहा है अंधभक्तों से बच के रहो, बच के रहो। अरे बाहर में जाओ, चलो पहले सुन मेरी बात, बात को घुमा रहा है। मैं ये बोल रहा हूँ कि rahul gandhi ने कोई भाषण दिया है modi के खिलाफ कि साढ़े आठ हजार रुपया सभी महिलाओं के बैंक अकाउंट में आएगा हर महीना, खटाखट खटाखट खटाखट। अबे ये खटाखट खटाखट क्या करता था वो? खाली सीधा नहीं बोल सकता था कि पैसा आएगा बैंक खाते में महिलाओं के। और वो बोला है कि एक लाख रुपया साल का मिलेगा, जब तक गरीब रहेंगे तब तक मिलेगा। बाप रे बाप, सच्चाई बता इसके बारे में।
अच्छा तो इसलिए बुलाया मेरे को। अरे भाई साहब, भैया साहब, बड़े भाई साहब, बुलाया है तो कुछ हलवा पानी लाओ यार, हलवा चना खीर पूड़ी खिलाओ मेरे को, तभी तो अपने मंत्रों की शक्ति से सच्चाई पता लगाऊंगा। rahul gandhi की नसों में नसों में घुसकर सच्चाई का पता लगाऊंगा कि वो सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। भाभी जी जरा हलवा लेके आओ, खीर लेके आओ, पूड़ी लेके आओ। <laughs> बहुत दिन हो गए खाए हुए, जल्दी लेके आओ।
अरे देवर जी, अब तुमको मैं क्या बताऊं, ये billu मेरा खसम मेरा लोग जब से अंधभक्ति में घुसा है तब से घर में तो देखता ही नहीं है। बोलता है modi जी भी घर छोड़ दिया था तब जाकर के प्रधानमंत्री बना है। अब ये भी बोल रहा है कि घर की चिंता छोड़ो और, और प्रधानमंत्री के सपने का ख्वाब देख रहा है। बताओ, इसको कोई जूता मार के इसकी प्रधानमंत्री का भूत इसके सिर से उतारेगा। <laughs> मैं तो पागल हो गई हूँ, खाने को घर में दाल चावल आटा नहीं है और ये ख्वाब देख रहा है modi modi चिल्ला चिल्ला कर। हम्म, देवर जी कुछ भी नहीं है, पर आपको आज मेरी कसम है, सच्चाई बताओ इसको ताकि इसका दिमाग खुले और अंधभक्ति का पर्दा इसकी आंखों से हटे। जल्दी बताओ, मेरे तो हिम्मत भी नहीं है बोलने की। बाप रे बाप, मर गई रे, खाली पेट आंतड़ी चिपक गई मेरी। आए आए आए। अब ओए कौवे, तू भाभी जी से क्या बात कर रहा है? तेरी भाभी का तो दिमाग खराब हो रखा है, एक लाख रुपया साल का दिख रहा है इसको, और तेरी भाभी जी से तू क्या बोल रहा है कि ए, हलवा पूरी खीर खिलाओ। अबे यहाँ बारात में आया है क्या? जब मेरी शादी हुई थी तो तेरी भाभी अट्टी कट्टी तंदुरुस्त थी, तब तेरे को दूध पिलाया था हमने, और तू दूध का कर्ज नहीं निभा रहा है। जल्दी बता दे वरना मैं तेरे को यहाँ से भगा दूंगा और मैं मान लूंगा कि कोई वादा नहीं किया है rahul gandhi ने, झूठा है वो, झूठा है।
भैया जी थोड़ी शर्म करो, शर्म करो थोड़ी, अगर वो भी है तो शर्म करना, वरना समझ जाऊंगा बेच खाई तुमने शर्म। <laughs> चलो मैं बता देता हूँ, दूध का कर्ज अदा कर देता हूँ। ओम क्लीम क्लाम चामुंडाय नमः, rahul gandhi के दिमाग में घुसाए नमः। सुम किंग कांग क्वांग किंग क्वांग किंग खों खों खाए। अरे बाप रे बाप रे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप रे बाप, मेरे को एक बहुत अच्छा और, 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 और गरीबी से दूर होता हुआ भारत चमकता हुआ नजर दिखाई दे रहा है। अगर 2024 में rahul gandhi की सरकार आती है तो रोडों पर कोई भी भिखारी भीख नहीं मांगता दिखाई नहीं दे रहा है। अरे बाप रे बाप, मैंने भविष्य देख लिया rahul gandhi के दिमाग से। ये रोड पर जितने भी करते हैं भगवान के नाम पर दे दो, बाबूजी के नाम पर दे दो, अब वो कहेंगे हमको नहीं चाहिए, हमारे से ही कोई ले लो। <laughs> क्योंकि साल का 1 लाख रुपया rahul gandhi हकीकत में देगा अगर rahul gandhi की सरकार 2024 में आ जाती है। भाभी जी इसके पिछवाड़े पे मारो लात और भगाओ इसको यहाँ से, इसको भगा दो, अंधभक्ति में जाएगा, अंधभक्ति में गीत गाएगा। मेरे दे मेरे बेर मेरे बेर पकोड़े नहीं बिक रहे हैं। हाँ इसके बेर पकोड़े खरीदेंगे अंधभक्ति। भाभी जी सच्चाई बोल रहा है rahul gandhi, आंख मीच के उसके वोट का बटन दबा दो और घर में बैठकर 8,500 रुपया पाओ। देश का भविष्य बदलने के लिए rahul gandhi ही है जो कलयुग में भगवान का रूप लेकर आएगा। modi जी कुछ नहीं लाएगा। नहीं नहीं, modi जी के बारे में मैं कुछ नहीं बोलूंगा, वरना हम कौवा के ऊपर ईड़ी का जाल गिरवा देगा modi जी। <laughs> अरे ओ billu भाई साहब, भाई साहब भाभी जी की बात मान लो और अपना, अपना, अपना भविष्य देख लो, समझे कुछ?
क्या बात कर रहे हो कौवे? मेरे को अपनी लुगाई पर विश्वास नहीं है, पर तेरे मंत्रों की शक्ति पर विश्वास है।
सच में सच में साढ़े आठ हज़ार रुपया राहुल गांधी देगा? बाप रे बाप। अरे अरे kejriwal, फ़ोन काट दिया क्या तूने? अरे बाप रे बाप, काट दिया, दोबारा मिलाता हूँ। टिंग टिंग kejriwal का फ़ोन लगाया जाए, तुरंत इमरजेंसी है, जेल के अंदर ही फ़ोन उसके पास जाके मिल जाए। ट्रिंग ट्रिंग ट्रिंग। हाँ हाँ kejriwal जी, मैं अंधभक्ति मैं अंधभक्ति छोड़ दी, आज से ही मेरी आँखें खुल गई rahul gandhi की भाषण से। बाप रे बाप, कितना अच्छा अच्छा दिमाग लगा रहा है अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए और देश से भिखारियों को मिटाने के लिए। ओए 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 kejriwal, क्या बोल रहे थे kejriwal जी? अब मैं तुम्हारी सारी बातें मानूँगा, जल्दी बताओ मेरे को क्या करना है। अब मैं अंधभगत नहीं हूँ, मैं एक, मैं एक अच्छा इंसान हूँ, बिल्कुल साफ सुथरा इंसान हूँ, जल्दी बताओ।
कोई अगर ज्यादा उलझने की कोशिश करे
हाँ हाँ, अगर मुझसे कोई ज्यादा उलझेगा अंधभगत तो मैं क्या करूँ? क्योंकि kejriwal जी मैंने अंधभक्ति की पूरी पार्टी बना रखी है, अगर यहाँ से उठ के जाऊंगा तो सारे अंधभगत मेरे को चिपट जाएंगे, बोलेगा कोई यही उई आ उई उई करने लग जाएगा। बताओ अब मैं क्या करूं? अगर कोई अंधभगत मेरे को रास्ते में मिल जाए तो मुझे क्या करना है?
उनको नमस्कार करके आगे बढ़ जाना।
अच्छा, मतलब कोई भी अंधभगत मेरे को रास्ते में मिलेगा तो मैं उसको नमस्कार करके आगे बढ़ जाऊंगा। बिल्कुल ठीक कहा kejriwal जी, ऐसा ही करूंगा आपकी बार में, मैं अंधभक्ति छोड़ूंगा, बिल्कुल बिल्कुल छोड़ दी मैंने आज से ही। अरे यार फोन किसका आ गया? हेलो हेलो, कौन?
ये modi है।
अरे बाप रे बाप, modi जी का फोन आ गया। kejriwal ने बोला था अगर रास्ते में कोई अंधभगत मिले तो नमस्कार करके आगे बढ़ जाना, पर ये नहीं बताया अगर अंध किसी अंधभक्तों का फोन आए तो फोन पर कैसे आगे बढ़ूं। अरे बाप रे बाप, मैं तो, मैं तो उलझन में पड़ गया। अब modi जी से क्या बात करूं मैं, मैंने तो अंधभक्ति छोड़ दी। चलो kejriwal वाला फार्मूला लगाता हूँ। kejriwal ने बोला था नमस्कार आगे बढ़ो, ठीक है मैं modi जी को यही बोल देता हूँ, modi जी नमस्कार आगे बढ़ो, modi जी नमस्कार आगे बढ़ो, नमस्कार आगे बढ़ो।
नमस्कार।
अरे बाप रे, modi जी भी नमस्कार करने लग गया। लगता है modi जी ने भी अंधभक्ति छोड़ दी, नहीं नहीं अंधभक्तों का साथ छोड़ दिया है। हाँ हाँ modi जी नमस्कार आगे बढ़ो, नमस्कार आगे बढ़ो।
सीता भोग मिठाई।
सीता भोग मिठाई, अरे बाप रे बाप, मेरी, मेरी जीभ में तो पानी आ रहा है। हाँ हाँ मिठाई मिठाई, नहीं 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 नहीं, मिठाई के चक्कर में नहीं आना है। अरे बाप रे बाप, kejriwal के साढ़े आठ हजार रुपया, नहीं नहीं rahul gandhi के साढ़े आठ हजार रुपया फिर नहीं मिलेगा अगर modi जी के मिठाई मैं खा लूंगा तो। नहीं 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 modi जी नमस्कार आगे बढ़ो, नमस्कार आगे बढ़ो, नमस्कार आगे बढ़ो। अरे बाप रे बाप, kejriwal ने तो खाली इतना ही बोला, आगे नहीं बोला था। अरे बाप रे बाप, मैं आगे कैसे बढ़ूं? फोन में तो मैं बोल रहा है modi, आगे बढ़ रहा हूँ तो फोन तो मेरे साथ साथ चल रहा है ना। अरे बाप रे बाप, क्या करूं, फंस गया मैं तो।